Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड मंचूरियन। चलिए अभी इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एक गाजर कटी हुई, टमाटर सॉस दो चम्मच, आधा कप पानी, शेजवान चटनी दो चम्मच, चावल का आटा चार चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच, दो बड़े प्याज मीडियम साइज़ में कटे हुए, एक शिमला मिर्च कटी हुई, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चार पाँच ब्रेड के स्लाइसेस, एक कप पत्ता गोभी, मैदा एक कप, सोया सॉस एक चम्मच, अरारोट दो चम्मच, फूड कलर, तीन हरी मिर्चें। एक बोल में कैबेज, कैरेट आधा डालूँगी, आधा बचा लूँगी मैं, शिमला मिर्च आधा डालूँगी, आधा बचा लूँगी, प्याज, मिर्ची, ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े काटे हुए, अदरक लहसुन पेस्ट, लाल मिर्च नमक स्वाद अनुसार, कॉर्नफ्लावर दो चम्मच, मैदा तीन चम्मच, चावल का आटा डेढ़ चम्मच, फूड कलर, से पानी डाल के, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा, ज़्यादा नहीं। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फूड कलर ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। फिर थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से डो की जैसे मसल लीजिए, अच्छे से मसल मसल के डालिए। फिर दो चम्मच चावल का आटा और डालिए।
देखिए इस तरह से डो अच्छे से बन गया। देखिए फिर इसको छोटे छोटे लोये तोड़ के मैं गोल गोल बॉल्स बना लूँगी। आपका मन चाहे बॉल्स बना सकते हैं, छोटे या फिर बड़े। देखिए इस तरह मीडियम साइज़ बनाएंगे तो अच्छे दिखते भी हैं और अच्छा तलते भी है। देखिए इस तरह से पूरे बॉल्स बना लिए मैंने। एक कढ़ाई में तेल गरम कर दिया मैंने मीडियम आंच पे। फिर एक एक करके बॉल्स डाल देंगे हम लोग भर के। उसमें मीडियम आंच ही रखिएगा, हाई नहीं, हाई फ्लेम पे मत रखिएगा, पूरे बढ़ के डाल दीजिएगा। देखिए पाँच मिनट बाद इसे हम ना चम्मच की मदद से अलट पलट कर देंगे। दस मिनट बाद इसे निकाल लीजिएगा। देखिए कितना अच्छा तल के निकल गए हमारे बॉल्स। उसी फ्राइंग पैन में चार बड़े चम्मच तेल डालूंगी मैं। कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, पत्ता गोभी थोड़ा सी, अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से फ्राई कर दीजिए। आँच मीडियम ही रखिएगा। जैसे देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है हमारे। उसमें आधा कप पानी डाल दूंगी मैं। इसमें शेजवान चटनी एक चम्मच, टमाटर सॉस दो चम्मच, सोया सॉस डाल के अच्छे से मिला लेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करना ना भूलें। Thank you. इसे बॉईल हो रहा है ये अभी। जैसा हमारा बॉईल हो रहा है वैसे कॉर्नफ्लावर दो चम्मच पानी में, ती, तीन चार चम्मच पानी में मिला के इसमें स्लरी डालेंगे। सॉरी मुझसे मिस हो गया है वो। जैसे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी लगती है, थोड़ा सा और पानी बढ़ा लेंगे हम लोग, आधा कप। आपकी इस आपकी इच्छा से आप ग्रेवी भी रख सकते हैं, फिर सूखा भी रख सकते हैं। मैं थोड़ा सा ग्रेवी टाइप रख रही हूँ यहाँ पे।
इसे उबाल रहा है, देखो कितने अच्छे से। इसमें स्वाद अनुसार नमक थोड़ा डाल देंगे, मुझे नमक कम लग रहा था। फिर मंचूरियन बॉल्स फ्राई किए हुए डाल देंगे उसमें हम लोग। इसे अच्छे से मिला लीजिएगा हल्के हाथों से ही। देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। पाँच दस मिनट इसे अच्छे से उबाल लेंगे हम लोग, ताकि ग्रेवी का टेस्ट पूरा मंचूरियन बॉल्स में आ जाए। लीजिए ब्रेड मंचूरियन बॉल्स हमारे रेडी हो गए हैं।